पंजाब कॉंग्रेस में मचा घमासान अब इस हद तक बढ़ गया है कि मुक्षमंतरी कैप्टन अमरिंदर सिंग की कुर्सी खतरे में पड़ती दिख रही है कैप्टन से नाखुष चालीस विधायकों की चिठी के बाद कॉंग्रेस हाई कमान ने बड़ा फैसला लेते हुए आज शाम पाँच बजे चंडीगर सित पंजाब कॉंग्रेस भवन में विधायक दल की बैठक बुलाई है पंजाब कॉंग्रेस के प्रभारी हरिश रावत ने सोनिय गांधी से मुलाकात के बाद सोशल मीडिया पर विधायक दल की मीटिंग के बारे में जानकारी थी इस बैठक के बाद रिपोर्ट तयार करके हाई कमान को भेजी जाएगी बागियों के रुक को देखकर इस पस्ट है कि वो इसके जरीय कैप्टन के खलाब आविश्वास पिस्ताव लाने की तयारी में है वहीं इसकी जानकारी लगते ही कैप्टन ने अपने करीबी विधायकों को सिस्वा फॉर्म हाउस पर बैठक के लिए बुला लिया है जिसमें आविश्वास पिस्ताव को लाने की सूरत में उससे निपटने की योजना तयार की जाएगी